हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में विज्ञान के 50 गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे। ये जो 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में 100% लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर लीजिएगा, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। और 6 बजे सुबह हमारे वेबसाइट पे हिंदी का लाइव टेस्ट होगा, तो ये वीडियो ख़त्म हो जाए उसके बाद हमारे वेबसाइट पे जाइएगा और हिंदी का टेस्ट आप लोग दे लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है। ए ऑप्शन है फॉर्मिक अम्ल, बी ऑप्शन है एसिटिक अम्ल, सी ऑप्शन है लैक्टिक अम्ल, डी ऑप्शन है टार्टरिक अम्ल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो सिरका में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और चींटियों में फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। दूध दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। और इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि चुंबकीय क्षेत्र का मान कहाँ अधिक होता है। ए ऑप्शन है ध्रुवों पर, बी ऑप्शन है मध्य में, सी ऑप्शन है दोनों जगह, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि चुंबकीय क्षेत्र का मान कहाँ अधिक होता है, तो ध्रुवों पर अधिक होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और चुंबक के कितने ध्रुव होते हैं, तो दो ध्रुव होते हैं, इसे आपको याद रखना है। एक होता है उत्तरी ध्रुव और दूसरा होता है दक्षिणी ध्रुव, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि प्राथमिक रंग कौन सा है। ए ऑप्शन है लाल, बी ऑप्शन है नीला, सी ऑप्शन है हरा, डी ऑप्शन है तीनों। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्राथमिक रंग कौन सा है, तो प्राथमिक रंग लाल, नीला और हरा ये तीनों होता है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि चिप्स के पैकेट में कौन सा गैस डाली जाती है। ए ऑप्शन है अमोनिया, बी ऑप्शन है नाइट्रोजन, सी ऑप्शन है ऑक्सीजन, डी ऑप्शन है हाइड्रोजन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस डाली जाती है, तो नाइट्रोजन गैस डाली जाती है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
और वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस कितना प्रतिशत पाया जाता है? तो अठहत्तर प्रतिशत पाया जाता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि दूर बिंदु और निकट बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है दृष्टि परास, बी ऑप्शन है दृष्टि दोष, सी ऑप्शन है दूरी, डी ऑप्शन है निकट दृष्टि दोष। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दूर बिंदु और निकट बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो दृष्टि परास कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का उपयोग किया जाता है? तो अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। विज्ञान के काफी महत्वपूर्ण 50 गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे जो आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में 100% लड़ेगा। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि लेंस में फोकस की संख्या कितनी होती है? ए ऑप्शन है दो, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है पाँच, डी ऑप्शन है चार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लेंस में फोकस की संख्या कितनी होती है, तो दो होती है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि तारे क्यों टिमटिमाते हुए नजर आते हैं? ए ऑप्शन है प्रकाश का परावर्तन के कारण, बी ऑप्शन है प्रकाश का अपवर्तन के कारण, सी ऑप्शन है प्रकाश का विवर्तन के कारण, डी ऑप्शन है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण के कारण। तो यहाँ पे आपको बताना है कि तारे क्यों टिमटिमाते हुए नजर आते हैं, तो प्रकाश का अपवर्तन के कारण जो तारे हैं ये टिमटिमाते हुए नजर आते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है, तो छोटा और सीधा होता है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और उत्तल दर्पण का उपयोग हम कहाँ पे करते हैं, तो मोटर गाड़ी के साइड मिरर के रूप में करते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि वैसा पदार्थ जिससे विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है उसे क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है चालक पदार्थ, बी ऑप्शन है विद्युत रोधी पदार्थ, सी ऑप्शन है अर्धचालक पदार्थ, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वैसा पदार्थ जिससे विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है उसे क्या कहते हैं, तो उसे विद्युत रोधी पदार्थ कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और वैसा पदार्थ जिससे विद्युत धारा प्रवाहित होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे चालक पदार्थ कहते हैं। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर।
दस नंबर प्रश्न है कि लंबाई बढ़ाने से चालक तार का प्रतिरोध पर क्या असर पड़ता है। यहाँ पे आपको बताना है कि अगर चालक तार का हम लंबाई बढ़ा दें तो प्रतिरोध पर क्या असर पड़ता है। ए ऑप्शन है बढ़ता है, बी ऑप्शन है घटता है, सी ऑप्शन है अपरिवर्तित रहता है, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो लंबाई बढ़ाने से चालक तार का प्रतिरोध क्या होता है, बढ़ता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि पीएच स्केल पर चौदह क्या प्रदर्शित करता है। ए ऑप्शन है अधिक अम्लीय को, बी ऑप्शन है उदासीन को, सी ऑप्शन है अधिक क्षारीयता को, डी ऑप्शन है कम क्षारीयता को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पीएच स्केल पर चौदह क्या प्रदर्शित करता है, तो अधिक क्षारीयता को प्रदर्शित करता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और पीएच स्केल पर जीरो से लेके चौदह तक की संख्याएं अंकित होती हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि एक ग्राम सोना से लगभग कितना लंबा तार खींचा जा सकता है। ए ऑप्शन है एक किलोमीटर, बी ऑप्शन है दो किलोमीटर, सी ऑप्शन है तीन किलोमीटर, डी ऑप्शन है चार किलोमीटर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एक ग्राम सोना से लगभग कितना लंबा तार खींचा जा सकता है, तो दो किलोमीटर लंबा तार खींचा जा सकता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो शुद्ध सोना होता है ये चौबीस कैरेट का होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसा होता है। ए ऑप्शन है छोटा, बी ऑप्शन है बड़ा, सी ऑप्शन है अपरिवर्तित रहता है, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसा होता है, तो छोटा होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कम प्रकाश में पुतली का आकार कैसा होता है, तो बड़ा होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉन खोकर कोई पदार्थ क्या हो जाता है। ए ऑप्शन है धन आवेशित, बी ऑप्शन है ऋण आवेशित, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इलेक्ट्रॉन खोकर कोई पदार्थ क्या हो जाता है, तो धन आवेशित हो जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कोई पदार्थ इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके कैसा हो जाता है, तो ऋण आवेशित हो जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि जूल प्रति कूलम को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है वोल्ट, बी ऑप्शन है न्यूटन, सी ऑप्शन है एम्पियर, डी ऑप्शन है टेस्ला। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जूल प्रति कूलम को क्या कहते हैं, तो वोल्ट कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
विज्ञान के 50 गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे जो आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में 100% लड़ेगा। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 16 नंबर। 16 नंबर प्रश्न है कि कौन सा लेंस बीच में पतला तथा किनारे पर मोटा होता है। ए ऑप्शन है उत्तल लेंस, बी ऑप्शन है अवतल लेंस, सी ऑप्शन है उभयोत्तल लेंस, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा लेंस बीच में पतला तथा किनारे पर मोटा होता है, तो अवतल लेंस होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और अवतल लेंस की जो फोकस दूरी होती है ये ऋणात्मक होती है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि इनमें से कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है। ए ऑप्शन है हरित लवक, बी ऑप्शन है पत्ती, सी ऑप्शन है स्टोमेटा, डी ऑप्शन है जड़। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इनमें से कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है, तो हरित लवक है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो पेड़ पौधों की पत्तियां होती हैं वो हरी किस कारण से दिखाई देती हैं, तो हरित लवक के कारण से दिखाई देती हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि किसकी उपस्थिति के कारण लोहे में जंग लगता है। ए ऑप्शन है शुष्क वायु, बी ऑप्शन है आर्द्र वायु, सी ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, डी ऑप्शन है तेल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसकी उपस्थिति के कारण लोहे में जंग लगता है, तो आर्द्र वायु की उपस्थिति के कारण लोहे में जंग लगता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जब लोहे में जंग लगता है तो उसका भार बढ़ता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि यदि आपतन कोण आई तथा परावर्तन कोण आर हो तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। तो आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं, तो दो नियम होते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि रक्त किसके कारण से लाल दिखाई देता है। ए ऑप्शन है थ्रोम्बिन, बी ऑप्शन है हीमोग्लोबिन, सी ऑप्शन है प्लेटलेट्स, डी ऑप्शन है फाइब्रिन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रक्त किसके कारण से लाल दिखाई देता है, तो रक्त हीमोग्लोबिन के कारण से लाल दिखाई देता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
और ये जो हीमोग्लोबिन होता है ये ऑक्सीजन का वाहक होता है, इसे आपको याद रखना है। और रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि पराग कोश में पाए जाते हैं। ए ऑप्शन है दलपुंज, बी ऑप्शन है बाह्य दल, सी ऑप्शन है परागकण, डी ऑप्शन है स्त्री केसर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पराग कोश में पाए जाते हैं, तो पराग कोश में परागकण पाए जाते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि मानव नेत्र में कौन सा लेंस पाया जाता है। ए ऑप्शन है अवतल लेंस, बी ऑप्शन है उत्तल लेंस, सी ऑप्शन है अवतल दर्पण, डी ऑप्शन है समतल दर्पण। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मानव नेत्र में कौन सा लेंस पाया जाता है, तो मानव नेत्र में उत्तल लेंस पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। और ये जिलेटिन का बना होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि खतरे के सिग्नल में कौन से रंग का उपयोग किया जाता है। ए ऑप्शन है लाल रंग का, बी ऑप्शन है नीला रंग का, सी ऑप्शन है पीला रंग का, डी ऑप्शन है काला रंग का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि खतरे के सिग्नल में किस रंग का उपयोग किया जाता है, तो लाल रंग का उपयोग किया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और क्यों किया जाता है, क्योंकि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि इंद्रधनुष किस प्रकार का स्पेक्ट्रम है। ए ऑप्शन है प्राकृतिक, बी ऑप्शन है कृत्रिम, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इंद्रधनुष किस प्रकार का स्पेक्ट्रम है, तो ये प्राकृतिक है, ये प्राकृतिक के द्वारा बनता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और इंद्रधनुष में सबसे बाहर लाल रंग होता है और सबसे अंदर बैंगनी रंग होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि विद्युत बल्ब के भीतर निष्क्रिय गैस क्यों भरी जाती है। ए ऑप्शन है रोशनी बढ़ाने के लिए, बी ऑप्शन है टंगस्टन के वाष्पन को रोकने के लिए, सी ऑप्शन है बल्ब की सुरक्षा के लिए, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विद्युत बल्ब के भीतर निष्क्रिय गैस क्यों भरी जाती है, तो टंगस्टन के वाष्पन को रोकने के लिए भरी जाती है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि विद्युत धारा के ऊष्मीय सिद्धांत पर कौन कार्य नहीं करता है। ए ऑप्शन है विद्युत हीटर, बी ऑप्शन है विद्युत इस्त्री, सी ऑप्शन है विद्युत बल्ब, डी ऑप्शन है विद्युत पंखा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विद्युत धारा के ऊष्मीय सिद्धांत पर कौन कार्य नहीं करता है, तो विद्युत पंखा नहीं करता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
और विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। और विद्युत इस्त्री और विद्युत हीटर में किस तार का प्रयोग किया जाता है? तो नाइक्रोम के तार का प्रयोग किया जाता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? ए ऑप्शन है एक दशमलव सात सात, बी ऑप्शन है एक दशमलव चार सात, सी ऑप्शन है एक दशमलव चार चार, डी ऑप्शन है दो दशमलव चार दो। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है। तो हीरा का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो होता है, सबसे अधिक इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जल का अपवर्तनांक कितना होता है? तो एक दशमलव तीन तीन होता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि काला हीरा किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन है ग्रेफाइट को, बी ऑप्शन है ग्रेस को, सी ऑप्शन है कोयला को, डी ऑप्शन है मोबिल को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि काला हीरा किसे कहा जाता है। तो काला हीरा कोयला को कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कोयला कितने प्रकार के होते हैं? तो कोयला चार प्रकार के होते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि पौधे के मादा भाग को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है जयांग, बी ऑप्शन है दल, सी ऑप्शन है पुंकेसर, डी ऑप्शन है अंडाणु। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि पौधे के मादा भाग को क्या कहते हैं, तो जयांग कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? ए ऑप्शन है प्रोटीन का, बी ऑप्शन है वसा का, सी ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट का, डी ऑप्शन है क्षार का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है। तो जो दाल है ये प्रोटीन का स्रोत है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और दाल सबसे अधिक कहाँ पे होता है? तो मध्य प्रदेश में होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि मनुष्यों में कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं? ए ऑप्शन है एक, बी ऑप्शन है दो, सी ऑप्शन है तीन, डी ऑप्शन है चार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्यों में कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं। तो मनुष्यों में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और मनुष्यों में कितने दांत होते हैं? तो बत्तीस दांत होते हैं, इसे आपको याद रखना है। और दूध के दांत कितने होते हैं? तो बीस होते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? ए ऑप्शन है गुजरात, बी ऑप्शन है बिहार, सी ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, डी ऑप्शन है पंजाब। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो गुजरात है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
और कपास सबसे अधिक कहाँ पे होता है? तो गुजरात में ही होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि नींबू के रस का पीएच मान लगभग कितना होता है? ए ऑप्शन है दस, बी ऑप्शन है दो दशमलव दो, सी ऑप्शन है बारह, डी ऑप्शन है चौदह। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नींबू के रस का पीएच मान लगभग कितना होता है, तो दो दशमलव दो होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि तांबे की वस्तुओं पर हरी परत का जमना क्या कहलाता है? ए ऑप्शन है ऑक्सीकरण, बी ऑप्शन है अवकरण, सी ऑप्शन है संक्षारण, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि तांबे की वस्तुओं पर हरी परत का जमना क्या कहलाता है, तो संक्षारण कहलाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि पीएच स्केल का शून्य प्रदर्शित करता है। ए ऑप्शन है अधिक क्षारीयता को, बी ऑप्शन है अधिक अम्लीयता को, सी ऑप्शन है कम अम्लीयता को, डी ऑप्शन है उदासीनता को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पीएच स्केल का शून्य प्रदर्शित करता है तो अधिक अम्लीयता को प्रदर्शित करता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन, यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और पीएच स्केल का साथ किसको प्रदर्शित करता है? तो उदासीनता को प्रदर्शित करता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि दूध के दांत कितने होते हैं? ए ऑप्शन है बीस, बी ऑप्शन है बारह, सी ऑप्शन है पंद्रह, डी ऑप्शन है सोलह। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दूध के दांत कितने होते हैं, तो दूध के दांत बीस होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि शरीर का तापक्रम कौन नियंत्रित करता है? ए ऑप्शन है पिट्यूटरी, बी ऑप्शन है सेरिबेलम, सी ऑप्शन है स्पाइनल कॉर्ड, डी ऑप्शन है हाइपोथैलेमस। तो यहाँ पे आपको बताना है कि शरीर के तापक्रम को कौन नियंत्रित करता है, तो हाइपोथैलेमस करता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलग्न को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है किण्वन, बी ऑप्शन है निषेचन, सी ऑप्शन है अंकुरण, डी ऑप्शन है परागकण। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलग्न को क्या कहते हैं, तो निषेचन कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर।
उनतालीस नंबर प्रश्न है कि वायुमंडल में कितना प्रतिशत नाइट्रोजन गैस पाया जाता है? ए ऑप्शन है अठहत्तर प्रतिशत, बी ऑप्शन है सत्तर प्रतिशत, सी ऑप्शन है पचहत्तर प्रतिशत, डी ऑप्शन है नब्बे प्रतिशत। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वायुमंडल में कितना प्रतिशत नाइट्रोजन गैस पाया जाता है, तो अठहत्तर प्रतिशत पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि जिस अभिक्रिया में ऊर्जा का अवशोषण होता है उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है संयोजन अभिक्रिया, बी ऑप्शन है वियोजन अभिक्रिया, सी ऑप्शन है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, डी ऑप्शन है ऊष्माशोषी अभिक्रिया। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जिस अभिक्रिया में ऊर्जा का अवशोषण होता है उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं, तो ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जिस अभिक्रिया में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे ऊष्माक्षेपी कहते हैं। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि रक्त में आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? ए ऑप्शन है टीबी, बी ऑप्शन है मधुमेह, सी ऑप्शन है एनीमिया, डी ऑप्शन है उच्च रक्तचाप। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रक्त में आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो रक्त में आयरन की कमी से एनीमिया रोग होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और शरीर में इंसुलिन नामक हार्मोन की कमी के कारण से कौन सा रोग होता है, तो मधुमेह रोग होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न है कि धातुएं इलेक्ट्रॉन का क्या करती हैं? ए ऑप्शन है ग्रहण, बी ऑप्शन है त्याग, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि धातुएं इलेक्ट्रॉन का क्या करती हैं, तो त्याग करती हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरालीस नंबर। तिरालीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किसका भंडारण सीमित है? ए ऑप्शन है कोयला का, बी ऑप्शन है सौर ऊर्जा का, सी ऑप्शन है मिट्टी का, डी ऑप्शन है हवा का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से किसका भंडारण सीमित है, तो कोयला का भंडारण सीमित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर। चौवालीस नंबर प्रश्न है कि खाने का सोडा का रासायनिक नाम क्या है? ए ऑप्शन है सोडियम कार्बोनेट, बी ऑप्शन है सोडियम बाइकार्बोनेट, सी ऑप्शन है सोडियम एसीटेट, डी ऑप्शन है सोडियम। तो यहाँ पे आपको बताना है कि खाने का सोडा का रासायनिक नाम क्या है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि तड़ित तड़ित चालक किसका बना होता है? ए ऑप्शन है सोना का, बी ऑप्शन है चांदी का, सी ऑप्शन है तांबा का, डी ऑप्शन है एल्यूमिनियम का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि तड़ित चालक किसका बना होता है। तो तड़ित चालक किसका बना होता है? तांबा का बना होता है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि आग को बुझाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? ए ऑप्शन है ऑक्सीजन का, बी ऑप्शन है क्लोरीन का, सी ऑप्शन है नाइट्रोजन का, डी ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आग को बुझाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उपयोग किया जाता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड कितना प्रतिशत पाया जाता है? तो 0.03 प्रतिशत पाया जाता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि सिल्वर क्लोराइड को सूर्य के प्रकाश में रखने पर क्या प्राप्त होता है? ए ऑप्शन है सी यू, बी ऑप्शन है ए जी, सी ऑप्शन है एस, डी ऑप्शन है बी आर. यहाँ पे आपको बताना है कि सिल्वर क्लोराइड को सूर्य के प्रकाश में रखने पर क्या प्राप्त होता है। तो सिल्वर यानी एजी प्राप्त होता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि मृत शरीर का पाचन करने वाले जीव को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है उत्पादक, बी ऑप्शन है अपघटक, सी ऑप्शन है स्वपोषी, डी ऑप्शन है सर्वहारा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मृत शरीर का पाचन करने वाले जीव को क्या कहते हैं। तो अपघटक कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनचास नंबर। उनचास नंबर प्रश्न है कि किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है? ए ऑप्शन है पाँच, बी ऑप्शन है सात, सी ऑप्शन है चौदह, डी ऑप्शन है जीरो। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है। तो सात होता है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अंतिम प्रश्न पचास नंबर। पचास नंबर प्रश्न है कि साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो NaCl होता है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। विज्ञान के 50 गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बता चुके हैं और यही सब प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आएगा, ये हमारा गारंटी है। तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और छः बजे से अभी छः बजे से हिंदी का टेस्ट होगा हमारे वेबसाइट पे, तो वीडियो जैसे ही ख़त्म हो आप हमारे वेबसाइट पे आइए और हिंदी का आप लोग टेस्ट जरूर दीजिए। और ये रहा आपके लिए होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि किस लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं। ए ऑप्शन है अवतल लेंस को, बी ऑप्शन है उत्तल लेंस को, सी ऑप्शन है समतल लेंस को, डी ऑप्शन है उत्तल दर्पण को। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा।
और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.